हालो दोस्तो स्वागत है आप सभी को मिश्टर भाइ फैक्ट में चलिए जानते हैं जो रोचक जन्कारी दोस्तो क्या आप जानते हैं बच्चा पैदा होते ही उसका रोणना जोरूरी क्यों है अगर नहीं तो चलिए आपको मैं बताता हूं दोस्तो ऐसे ही रोचोग जनकारी के लिए इस चैनल को सब्सक्राइब कर ले और बेल आइकन को दबा ले चाकि नोटफिशन आपको मिलता रहेगा जब बच्चा पैदा होता है तो उसके रोने को लेकर अपने तरह तरह की बाते सुनी होगी कोई से पराणी काल से जूड़ी बात मनता है तो कोई इसका सांटिफिक कारण भी होता है तो चलिए जानते हैं कि पैदा होते हैं बच्चे का रोना ज़रूरी क्यों है जब बच्चा मा के गर में होता है तब वह सांस नहीं लेता वो एम्रियोटिक सेक नाम की एक थैली हता है जिसमें एम्रियोटिक दरह भरा होता है उस समय बच्चे को फेफडे में हावा नहीं होती उनके फेफडों में एम्रियोटिक दरह भरा होता है इस इस्तिति में बच्चे का सारा पोसण अपनी मा के गर्बनाल द्वारा होता है मा के सरीर से बाहर आते हैं कि गर्बनाल काट दी जाते हैं इसके बाद बच्चे को लटा लटका कर उसके फेंफ़डों से एमरेटिक द्रव निकाला जाता है ताकि फेफडे सास लेने के लिए तैयार हो सके और वाईवो की संचार हो सके और इन सब कारियो के लिए बच्चों को रोना बहुत महटोपों होता है क्योंकि जब बच्चा रोता है तो वाईवो का संचार तेज होता है और फेफडे अच्छे से कार करने लगते हैं दोस्तों ये वीडियो कैसा लगा आप कॉमेंट करके जोब बताईएगा मिलते हैं अगला वीडियो में एक और नाइजन करी के साथ तब तक के लिए थैंक्यू